असलाम अलेकुम मैं हूँ हिरा और आप देख रहे किचन विद हिरा तो आज हमारे किचन में बन रहे है टोस्टेट चिकन सांडविच तो वो बनाने के लिए हमें जो चीज़ा चाहिए वन बाउल के बराबर या पर लिया है मैंने बॉल शेलिट चिकन टू टेबल स्पून या पर लिया है मैंने प्यास टू टेबल स्पून लिया है मैंने शिम्ला मिर्च और टू टेबल स्पून ही लिया है या पर मैंने टमाडर गरम मसाला पाउडर लिया है या पर मैंने वन टी स्पून काले मिर्च का पाउडर भी लिया है मैंने या पर वांटी स्पून नमक भी लिया है या पर मैंने वांटी स्पून और मायोनीज हम लेंगे या पर टू टेबल स्पून भरके तो अब हम प्यास को फ्राइ करेंगे एक पैन लिया है मैंने जिसमें मैंने हजब जरूरत तेल डाल दिया है यह जिसी गरम हो चुका है अब मैं प्याजस में डालूंगी पर शमला मिर्च और आखिर में टमाटर और इनको मैच इसे सॉफ्ट कर लूँगी यह फ्राइ हो रहे है अब हम इसकी सॉफ्ट होने का इंत कर लेंगे सारे नमक आड़ करेंगे गरम साला और काली मिर्च का पाउजर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और पकाएंगे यह अच्छे से पक चुका है अब हम इसको एक बाउल में से निकाल लेंगे एक बाउल में हमने इसको निकाल लिया है अब हम इसमें मायोनीस आड़ कर मैंने टो और उद से तेल कहारें नहीं नहीं और ऑज यह दोस्य ब्रेड किस्लाइस प्रवैये हैंala जाइन हम ईन्होंने साइड अची तिदें दढ़ाहां दोनों साइड्टों आपे एक स्लाइस पर मेक्सटियर को अच्छिते मैने और टोस्ट कर लेंगे तेल जहीं आश्वरा किंथी आइसाई आशीक तेल स्था कई दी कि आप देख सकते हैं बहुत ही मज़े के सैंविच तैयार हो चुके हैं आप इस रेसिपी को जरूर फ्राइब करें और इस वीडियो के नीचे मुझे कमेंट करके बताएं कि आपको यह वीडियो कैसी लगी तो अगर आपको यह चिकन सैंविच की वेडियो अची लगी हो तो मेरे वीडियो को लाइक करें से शेयर करें और मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें अलाहाफेज